असलाम लेकुम, वेलकम टो फूट किचन, आज की रेसिप्पी है मसाला मैगी की, आईए देख लेते इसको कैसे बनाना है, एक सॉस पैन ले लेंगे, उसमें पानी डाल देंगे, पानी थोड़ा जादा डालेंगे, क्योंकि मैगी को बॉइल करना है, हाफ टी स्पून नमक, वेल, बॉइल डालेंगे, फिर दो मैगी का यूज़ा है, मैगी को डाल देंगे, इसको चार से पाँच मिनद तक अच्छे से बॉयल करके, पानी ड्रेन कर लेंगे, और फिर मैगी पी वन टेबल स्कून ओयल के साइड में रख देंगे, फिर एक कडाई ले लेंगे, इसम प्यास को जादा नहीं फ्राई करने हैं बस लाइट ब्राउन हो जाए बस इतने ही हम पुछाइए तो चलाते हुए अच्छे से फ्राई करेंगे तीन से चार मिनट में प्यास लाल हो जाएगा इस तरह से अब इसमें हम हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे और टमाटर रफली चॉप किया हुए यह दो टमाटर है उसको चॉप किया हो डाल देंगे चार से पाच हरी मिर्च है यह डाल देंगे इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे इसमें एक ब कर देंगे फिर उसके पार ओपन करेंगे अच्छे से मिक्स कर देंगे तीन से चार मिनट में अच्छे से गल जाएगा बस इतना ही शाहिए हमको अब हम एक रफली चॉप किया हुआ शिम्ला मिर्श है उसको भी टाल देंगे अच्छा से मिक्स कर देंगे इसको हम शिम्ला मिर्श के साथ जादा नहीं को करेंगे बस दो मिनाट तक लेट लगा को कर लेंगे अब इसका लेट ढ़ा देंगे अच्छा इसमें मिक्स कर देंगे, अब सभी मसाले को डालेंगे हम, तो यहां पर 1 ती स्पून हल्दी डालेंगे, हल्दी का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है इसमें, जरूर डालिएगा और 1 ती स्पून धन्या पॉर्टर, यह मैगी मसाला है, और 1 टेबल स्पून यहां मैं चिक्किन मसाला कर यूज करेंगे, आप जरूर डालिए कि इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, इसमें सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे, अब मैगी को डालेंगे, अब मैगी के साथ, अब हम 1 ती स्पून सोया सॉस, और 1 ती स्पून रिप चिली सॉस ढालेंग तक लिट लगा के इसको कॉप कर लेंगे, बस हमारा मैगी बनके तयार है, आए डिश आउट कर ले, अब इस तरीके से एक बार जरूर बनाएगे, बहुत डिलिशस लगता है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजे, चैनल को प्लीज़े नकन येफे, बहुत टी टीज़े अबला इस, वाश बेदा से बार के इसके तानाएगे, बहुत चाहता है का अबारो whole वीडियो बहुत हुत है, चैनल को जए वneईता है, इसको फो पेडमी को दाषबीयो मेरे से प्लेमीट का मैनन में बहुते हैं इस, बहुत